हर्याना में सत्ता का उलट फेर हो गया है मंगलवार दुपहर मनोहरलाल खटर ने सीम पल्च से इस्तीफा दे दिया और शाम को नए सीम के तौर पर नायब सिंग सैनी ने शपत ले ली इसी बीच बीजेपी के दिगज नेता और पूर ग्रेह मंतरी अनिल विज की नराजगी की खबरें भी सामने आने लगी है दरसल खटर के इस्तीफे से पहले हर्याना निवास में जहां भाजपा की बैठक हो रही थी उसमें अनिल विज मौजूद थे लेकिन बैठक के बीच में ही वो वहां से निकल गए इसकी वजह पूछे जाने पर वो सवालों को टाल गए उन्होंने कहा कि जो लोग दिल्ली से आये हैं वो बताएंगे पैठक बीच में छोड़कर निकलने के बाद विज सीधे अपने अमबाला स्थित आवास पर पहुँच गए छेबार के विधायक विज चंडिगर में शपत समारों में भी शामिल नहीं हुए अब इसे लेकर तरह तरह की अटकले लगाई जा रही है सूत्रों के हवाले से कहा जा रहा है कि हर्याना सरकार में जिस तरह का बदला हुआ है विज उससे नाखुश है उनकी नाराजगी साफ तोर पर नज़रा रही है मंगलवार शाम जब चंडिगर में नई सरकार बन रही थी और सीएम समेत मंत्री शपत ले रहे थी उस समय अनिल विज अंबाला में मौझूद थे जरा ये विडियो देखिए अनिल विज का ये विडियो ठीक उस समय का है जिस समय सीएम पद की शपत ली जा रही थी विडियो में विज समर्थकों और सुरक्षा कर्मियों के साथ मजे से गोलगप्पे खा रहे हैं पोतियों के साथ खेलते नजर आ रही हैं। क्या बोले हैं। अपने इस बयान में उन्होंने ये साफ कर दिया कि वो बीजेपी के लिए समर्पित होकर काम करेंगी। लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कह दिया कि परिस्तितिया बदलती रहती हैं। लेकिन नाराजगी पर उचे गए सवाल पर उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। ऐसे में उनके नाखुष होने का संदे अभी भी बना हुआ है। इस खबर में बस इतना ही ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। देश-दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें न्यूज नेशन का डिजिटल प्लैटफोर्म। हर्याना में सत्ता का उलटफेर हो गया है। मंगलवार दुपहर मनोहरलाल खटर ने CM पज से इस्तीफा दे दिया। और शाम को नए CM के तौर पर नायब सिंग सैनी ने शपत ले ली। इसी बीच बीजेपी के दिगज नेता और पूर ग्रह मंत्री अनिल विज की नराजगी की खबरें भी सामने आने लगी है। दरसल खटर के इस्तीफे से पहले हर्याना निवास में जहाँ भाजपा की बैठक हो रही थी। उसमें अनिल विज मौजूद थे। लेकिन बैठक के बीच में ही वो वहाँ से निकल गए। इसकी वजह पूछे जाने पर वो सवालों को टाल गए। उन्होंने कहा की जो लोग दिल्ली से आए हैं वो बताएंगे। बैठक बीच में छोड़कर निकलने के बाद विज सीधे अपने अंबाला स्थित आवास पर पहुँच गए। चेबार के विधायक विज चंडिगर में शपत समारों में भी शामिल नहीं हुए। अब इसे लेकर तरह तरह की अटकले लगाई जा रही हैं।